राम शीरा राम शीरा राम जे जे राम राम से बड़ा राम का नाम जो सु मेरे भौपार हो जाए राम से बड़ा राम का नाम जो सु मेरे भौपार हो जाए बनेगे बिगड सारे कामरे प्राणी उधार हो जाए राम से बड़ा राम का नाम जो सु मेरे भौपार हो जाए राम से बड़ा राम का नाम जो सु मेरे बोपार हो जाए अधनिस नित बगपा धनिस धनिस नित बडवा उल्टा नाम जपत जग जाना वालमी की भए ब्रम्ह समाना महर्शी वालमी की जो अपनी प्रारम्धिक जीवन में कठोर नास्तिक हुआ करते थे किसी ने उन्हें मरा मरा कहने की आदत लगा दी मरा का उल्टा राम होता है और राम नाम की जाब का असर ये हुआ कि वालमिकी तीनों लोकों के प्रसिद विद्वान महर्शी वालमिकी बने और पूरी दुनिया जानती है कि प्रभु श्री राम की जीवनी रामचरित मानस की रचना उन्हों नहीं की उल्टा नाम जपत जग जाना वालमिकी भए ब्रम्ह समाना उल्टा नाम जपत जग जाना वालमिकी भए ब्रम्ह समाना के धुलग उनके पाप तमाम परमपद अंत में पाए नाम से बना नाम का नाम जो सु मेरे वो पार हो जाए सु मेरे पवन सुत पावन नामा अपने वश करी राखे उरामा वीर हनुमान जिने भक्त शिरोमणी हनुमान कहा जाता है उनकी तुलना ऐसे भक्तों में की जाती है जिनके वश में उनके भगवान भी रहते हैं ये सारा कमाल तो प्रभुष्र राम का है जो ऐसे तयालू है कि उनका नाम जो भी सच्चे हरदय से पुकारता है प्रभुष्र राम हर पल उसके समीत रहते हैं और इसलिए रामायन में भी कहा गया है सुमिरी पवन सुत पावन नामा अपनी वश करी राखे उरामा है उनके दिल में बसे शीराम वो सीना पाड दिख लाए राम से बना राम का नाम जो सुमिरी पवपाड हो जाए बदनी सनी नाम अगापा दनी सनी निद बनवा कोशल्या माध्यान लगाई पुत्र रूप में राम को पाई जैसा कि हम सभी जानते हैं कि प्रभुशिर राम भगवान विश्नु के अवतार हैं मगर उनके जन्म से संबंदित एक बड़ी ही रोचक कहानी है राजा दशर्थ जब पुत्र की प्राप्ती के लिए पुत्र कामेश्ठी यक्य करा रहे थे तब अगनी देव हाथ में घील लेकर प्रकट हुए और माता कहकई माता कोशल्या और माता सुमित्रा को दिये तब जाकर माता कोशल्या ने भगवान वान को जन्म दिया कोशल्या मा ध्यान लगाए पुत्र रूप में राम को पाए अवद में जनम लिये शीराम जो पावन धाम कहलाए राम से बना राम का नाम जो सुमिरे वो पाद हो जाए पाप और पापी से हारे धर्ती से जब संत पुकारे त्रेता युग में एक वक्त था जब सारी रिशी महर्शी राक्षसों के अप्याचार से परिशान रहा करते थे राक्षस रिशियों के हर पुनीत कारी में बाधा डाल दिया करते थे रिशियों की पुकार सुनके भगवान विश्णू प्रभु शिर्राम के रूप में धर्ती पर आय तथा भक्त और धर्म की रक्षा के लिए सारे राक्षसों का वद किया और फिर रिशिगन खुशी खुशी अपनी कुटिया में रहने लगे पाप और पापी से हारे धर्ती से जब संत पुकारे राम की ये असुरों का संहार धरम द्वज आके लहराए राम से बना राम का नाम जो सु मेरे भौपार हो जाए जनम लेत तुलसी बोले राम राम बोला बड़ा उनका नाम जनम लेत तुलसी बोले राम राम बोला बड़ा उनका नाम रामायन के रचैता महा कभी तुलसी दास जी जिनका जब जनम हुआ था तो उनकी मूँ से पहला शब्द जो निकला था वो राम था तब लोगों ने उनका नाम राम बोला रखा था बड़ी बड़े ज्यानियों ने यह अनमान पहले ही लगा लिया था ये बच्चा बड़ा होकर बहुत बड़ा विद्वान बनेगा और ठीक वैसा ही हुआ मारशी तुलसी दास को कौन नहीं जाता जनम लेत तुलसी बोले राम बोला पड़ाउं का नाम अन्त में दरश दिये श्री राम रामायन उनसे लिखवाएं नाम से बना नाम का नाम जो सु मेरे बोपार हो जाएं राम नाम पथर तैराएं सागर पे से तू बनधवाएं राम नाम पथर तैराएं सागर पे से तू बनधवाएं लंगा पर चड़ाई करने के लिए जब समुद्र पर फुल बनाया जा रहा था तब नलनिल जिस पथर पर राम लिख दे रहे थे वो पथर तैर जा रहा था प्रभुशिर राम ने भी एक पथर पर राम लिखकर उसको जैसे ही फेंका वो पथर दूब गया हैरान होकर प्रभुश राम ने नलनिल से पूछा कि ऐसा क्यों हुआ तब नलनिल ने बड़ी ही गंभीर बात प्रभुश राम को बताई कि भगवन आप जिसे छोड़ दे उसे डूबने से भला कौन बचा सकता है राम नाम पथर तैराए सागर पे से तू बंधवाए शिला पे लिख दिया श्री राम वो पथर दूब ना पाए राम से बना राम का नाम जो सु मेरे वो पाद हो जाए शबरी बैठी आस लगाए आज इनसान जात पात के चकर में इनसान से ही नफरत करने लगा है मगर हम जिनकी पूजा करते हैं वो प्रभुष राम एक भीलनी के हाथ का जूठा बेर खाये थे उसी जूठे बेर को लक्षमन जी ने खाने से इनकार कर दिया था फिर उसी बेर का उपयोग लक्षमन जी की जान को बचाने के लिए किया गया था मर्यादा पुर्शोतम भगवान राम का ये गुण जिसका हम सब को पालं करना चाहिए शबरी बैठी आस लगाए कुटिया में प्रभुराम जी आए भगत के वश में हुए भगवान वो जूठे बेर भी खाये ग्राम से बना राम का ना जो सुमीरे वो पाल हो जाए ग्राम से बना राम का ना जो सुमीरे वो पाल हो जाए श्री दाम चंद्र क्रिपालु भजुमन हरण भव भय दारुणं श्री दाम चंद्र क्रिपालु भजुमन हरण भव भय दारुणं श्री दाम चंद्र क्रिपालु भव भय दारुणं कंदर्प अगनित अमित छविनव नील नीरज सुंदरं पटपीत मानः तडित रुचि शुचि नौमि जनक सुतावरं श्री दाम चंद्र क्रिपालु भजुमन हरण भव भय दारुणं नव कंज लोचन कंज मुक कर कंज पग कंजारुणं भजु दीन वंदु दिनेश दानव तैत्य वंच निकंदनं रगुनंद आनंद कंद कोशल चंद दशरत नंदनं स्री नाम चंद्र क्रिपालु भजुमन हरण भव भय दारुणं नव कंज लोचन कंज मुक कर कंज पग कंजारुणं सिर मुकुट कुंदल तिलक चारु पुदारु अंग विभूशणं आजान भुजशर चाप धर संग्राम जित खर दूशणं स्री नाम चंद्र क्रिपालु भजवन हरण भव भय दारुणं नव कंज लोचन कंज मुक कर कंज पग कंजारुणं इति बदति तुलसी दास शंकर शेश मुनिमन रंजनं ममरिदय कुंज निवास कुरू कामा दिखल तल गंजनं स्री नाम चंद्र क्रिपालु भजवन हरण भव भय दारुणं नव कंज लोचन कंज मुक कर कंज पग कंजारुणं मनु जाही राचेव मिलही सोबरू सहज सुन्दर सावरू करुनान धान सुजान सील सनेहु जानत रावरू स्री नाम चंद्र क्रिपालु भजवन हरण भव भय दारुणं नव कंज लोचन कंज मुक कर कंज पग कंजारुणं एही बाति गौरी असीस सुनि सिया सहित हिया हरशी अली तुलसी भवानी पूज पुनि पुनि मुदित मन मंदिर चली स्री नाम चंद्र क्रिपालु भजवन हरण भव भय दारुणं नव कंज लोचन कंज मुक कर कंज पग कंजारुणं श्री राम जै जै राम